नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सायन आप देख रहें सांस्टेक चुचे उडियल्स आज हम 45 मिनिट्स में पुरा PHP सीखने वाले मैं जितना हो सेके उतना यहां के कवर करनी के ट्राइ करूंगा PHP के अंतर आप देख सकते हो मैंने सिंपल HTML का एक फॉर्म बना के रखा हुआ है और अगर आपने अभी तक HTML नहीं सीखा है तो आप मैं नीचे लिंक पास करता हूंगा 15 मिनिट्स में 20 मिनिट्स में सीख सकते हो और मैं यहां के यहां करवाने वाला हूं इसके बाद यह फुरा एक फॉर्म है और यह पुरा सर्वर पर चलेगा एक्चुली जो भी पीएच्प का होगा तो मैं सर्वर लिंक दे दूंगा या तो फिर मैं एक और टूटरल बना दोंगा मैं एक पर आपको यहां के वैल्यूस पास करके बत दिखे नहीं जो भी आम नेम और वह सब डाले वह दिखे नहीं इसलिए हम पोस्ट उसकर रहे हैं अगर हम गैट यूस करेंगे तो सारा डेटा हमारा दिखेगा तो सिंपल यह एक हैस्टेमल का फॉर्म है इसको मैंने टेबल में कनवर्ट किया हुआ है तो चले शुरू करत है सबसे पहले लंडट पीएच्प के अंदर पीएच्प के लिए भी हमें हमें यूज करना है फिएच्प सिव लॉजिक के लिए यूज होता है मैक्सिमा और यह सब हमने सिंपल मेंने टेबल बना के रखा हुआ है अब देख सकते यह बटन है नेम तलो पीएच्प के पीएच्प होगा तो हम ऐसे डिफाइन करते हैं पीएच्प तो इसके अंदर मैं आपको सारे टेक्स बता दोंगा जितने भी है पीएच्प में ज्यादा से ज्यादा कवर करने का ट्राय करोंगा तो चली शुरू करते हैं तो पीएच्प में सबसे पहले कमेंट्स तो कमेंट्स श्लैश और स्टार से मटिलें कमेंट जैन सिंगल लाइन कमेंट यह सिंगल लाइन कमेंट डबल श्लाइश और हैसे लिखते हैं इसके बाद हम प्रिंट यानि प्रिंट करने का स्टेट इसके लिए हम इको लिखते हैं यानि कुछ भी हमें डिस्प्लेया सब कुछ होगा वो होगा टर्मीनिट होगा सेमी कॉलन के साथ आप देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है लंडर पीएश्पी के अंदर तो यह हमने डिस्प्ले करवाया है कि इसके बाद अगर मुझे से कोट्स में चाहिए हेलो वीवर्स तो मैं से कोट्स यानि क्यों HTML के टेक्स यूज करूंगा लेकिन HTML के टेक्स इतने भी यूज करने हो आपको तो सब कुछ कोट्स यह स्ट्रिंग के अंदर यानि जो डबल कोटेशन में आगे दिया हुआ है सब कुछ उसके अंदर आएगा यानि यह कोट्स हो गए अब हमें सिंगल कोट करना हो तो वह हम इसमें नहीं कर सकते हैं वह फिर सिंगल कोट को अंदर काफी प्राब्लम हो आप एक बार चेक कर लिना क्योंकि कुछ ज्यादा नहीं हो रहा है इसके बाद है डेट कमांड यानि यानि इसमें अम सिस्टम के देट और वह सब दे सकते हैं इसमें पास कर रहा हूं यानि हमारा यह डेट कमांड रहा हो यह तीसी इसके बाद थोड़े और मैथर्प्धे कर दे रहा हूं तो आप देख सकते हैं यह एकोर्ष देट आवह f1 ए मिनिट्स एस फोर सेकृंड यह उसे कर लेते हैं अभी फटावर यानि इसे कैसे यूसे करना इसरे देट के कमांड जे तो हम देट का यह फार्मेट से एक्षुडी तो इको देट देट कमांड से यह देट प्रिंट करवाएंगे यानि देट इसके अंदर सिंगल कोड एच यानि 12-hour formats sorry hours i minutes as seconds u for microseconds then space a a for lower lowercase ampm then comma l l means full text for day f means full text for month j s any day of month and suffix any st and drd then y and e for utc or time zone you can see this 1042 my time 1042 microseconds thursday september 14th 2017 utc if i want to break the line then eco br you can see this break the line when i break line kar diya तो ऐसे हम ब्रेक लाइन करते हैं हमें सब कुछ जो भी html के टेक्स करना है तो हम डबल कोटेशन के अंदर यूज कर सकते हैं पी एच्प के अंदर तो यह है डेट कमांड आप देख सकते हो 1034 देते दिस मैं इसे अब डिलिट कर देता हूं जरूँ नहीं है अब हम स्टार्ट कर रहे हमारे फॉर्म का डेटा वहां लाने का तो उसके लिए हम अब देख सेकते हम आने तीन बनाया हुआ है ने में अडरेस सिटी और इसके अंदर मैंने ने पास किया यूजर नेम उसका नाम रखा यूजर नेम अडरेस और सिटी वह टेक्स बॉक्स क अगे हम जो भी पास करेंगे वह टोमेटिकली वाह जाएंगा dollar post ट्रेन फॉस्ट शेए टो डॉलर अंडर को यह post मेथर तो हमसाब data पोस्ट से लाना ट्रो यह प्ष्ट की हमारा जो भी यूजर नेम उसके लिख वाह होगा व वो आ जाएगा यूजर नाम के ऒरिये बेस हम website qrqq-4DYा नीचे हम पास कर देते शिटी और यहां हम पास कर देते शिटे इस हमारे तीनों वेलिउस वहां से यहां आगे पास हो चुकिए सब्मीट बेटन की क्लिक पर अब क्या करते हैं तो हम सिंपल इसे प्रिंट करवा सकते हैं वेडियेबल पीएच्पी में डिफाइंड डॉलर से ही होते हैं अगर यहां आगे आप इंटीजर वैल्यू डालोगे तो आटमेटिक इंटीजर बन जा जाएगा और यूजर नेम एड्रस और सिटी जो भी पास किया होगा वह अटमेटिक अब इसे प्रिंट करवाते हैं तो प्रिंट करवाने के लिए हमारे पास इको उससे यूज करते हैं लेकिन आप देख से यहां के अलगले टाइप से इंटीजर फ्लोट स्ट्रिंग स्ट यूजर कोंकेटिनिशन इसके बाद बियार यह मैं आप को कोंकेटिनियशन किया यानि कंकेट किया यूजर के साथ कंके इंशन के लिए यूज करते हैं एंड एड है कि HTML में हम plus use करते लेकिन PHP के अंदर हम डॉट यूज करते हैं कॉंक टैनिशन के लिए तो चलिए चेक करते हम यूजरने यहां जो भी वैलियू डालेंगे प्रिंट होनी चाहिए तो पास की देखिये अप यहां के प्रिंट हो रहा है, सारी वेल्यूस प्रिंट हो रही है युजर ने मे कमेडरस and City स्टी स्पर्शन गेएੰ ऐसे हम पास करते हैं लुडुडू विभास पुलिदर फार्म आपने देखा हूं का powiedział submit form लाइक वैबबज beneath me form flying online to submit contact as forms तो वो context forms basically इस पर dependent होते हैं सब कुछ ऐसे ही यूज होता है फिर str मैं आपको बता रहा हूं hero dog command EOD यानि आपको अगर hero dog command यूज करना हो यानि multiple lines लिखनी हो इको के अंदर तो ऐसे लिख सकते हो तो इससे परहें तीन अंगुलर बैकेट फिर EOD और मैं इसे str नम के वेडियोबल में स्टोर करने वाला हूं तो अधा कस्टमर नेम इस डॉलर यूजर यानि वह यूजर नाम वह आ गया एंड दे लिव एड एड्रस यानि ए डबल डी इन सिटी मिन सिटी का नाम यानि जो भी वहां आगे पास किया होगा वह सब कुछ यहां आगे आ जाएगा इसके बाद इसे क्लोस करेंगे सीब्सक्राइब यानि इसके वांट मियर डाल रहा हूं भीएएडग के बाद यहां कि मैं करक्लॉस करताओ अफिछ जाएगा अब यक्श Shortly कर अशूंस पूरा行सिस्टी च्टीया में ध्स्ट्रिंग बनाई थी सिंपल आप देख सकते हैं मैं यह जो भी वैलियूस डालूंगा वह साली वैलियूस स्ट्रिंग के अंदर आ जाएगी देगे तो कस्टमर नहीं में साहिल एंड ले वैट साखे जिनायम धबात तो यह पूरी यह हिरो डॉक कमंड ऐसे यूज होता है तो अब मैं से दिलेट कर देता हूँ और इमूओ कर देता हूँ इसके बाद मैं एक इसका की मभीढ Zumo एंड प्रेकट यानि अब कहीं भी हम पाई लिखेंगे प्रोग्राम के अंदर इको पी आई पाई तो आटमेटिकली वह 3.14 नहीं हमें प्रिंट करके बताएगा यानि हम ग्लोबली वैरियेबल डिक्लेर करते हैं देख लिए आप मैंने जैसे ही पाई प्रिंट करवाया यह आउटमेटिकली पाई की यह ग्लोबली वैरियू वैल्यूस डिक्लार करने के लिए यूज होता है मैंने पहले से ही डिफाइन कर दी वैल्यूस इसके बाद मैं आपको इको आप बी यार सरी यह मैं ब्रेकेट्स में लिखना बी आर देन 5 प्लस 2 एक्वल टूड़ ब्रैकेट में 5 प्लस 2 मैं आपको वह अरिट्मेटिक ऑपरेशन सारे बता रहा हूं यानि अरिफमेटिक्स plus minus arithmetic operators इतने भी है सब कुछ में बता देता हूँ आपको यहांगे मैं सिब copy paste कर रहा हूँ and minus multiplication division and modules module means remainder मैं यहां भी change कर देता हूँ modulo divide multiplication and minus तो SM सारे arithmetic operators मैंने यहां use कर लिए कर सकते हैं इसके बाद आते conditional operators वो भी हम use कर लेते हैं अब देख सकते हैं अगर मुझे 2.5 ने 2 ही रखना यानि whole numbers लिखना है तो मैं यहां आगे integer ऐसे bracket में लिख सकता हूँ इसे बोलते हैं type casting runtime type casting टाइप कास्टिंग किया देखिए अब यहां 2 यहां 2.5 नी आ रहा है विकास whole value whole number चाहिए वो तो इसके लिए हम type casting कर सकते हैं integer float जो भी बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं अब मैं आपको बता देता हूँ एक रेंडम नंबर ले लेता है याने increment decrement बता देता हूँ आपको तो रेंडम नंबर मैंने ले लिए 5 अब मैं प्रिंट करवारा हूँ डॉलर रेंडम प्लस इक्वल टू 10 यह है शॉटकट एक आपको बोले ना तो शॉटकट इसे मैं मेरी लेंगविज में से शॉटकट ऑपरेटर बोलता हूँ जाकि मुझे डबल प्लस ना करना पड़ा आप देखिए 15 अरह यानि रेंडम इक्वल टू रेंडम प्लस 10 इन रेंडम नंबर 5 यह तो 5 प्लस 10 इक्वल टू 15 होता है तो मैंने से सिंपल लिख दिया रेंडम प्लस माइनस यह आप देखें कि वैसे यह सारे शॉटकट ऑपरेटर्स है मैं इसे शॉटकट ऑपरेटर्स बोलता हूँ आप इसे यहां कुछ भी बोल सकते है अच्छली रेंडम इक्वल टू फाई रेंडम रेंडम प्लस प्लस यह इंक्रीमे अधिया यहां कोटमार एगा अहीं इस इसको बाद इको रेंडम गार प्लस प्लस रेंडम अचुली ऐंडम किल टू है कॉछ है कौंकाट एचांक किया हमने यहां की डॉट से ब्लस-प्लस रैंडम नीचे इसे इस पोस्ट कर लोगे अनीऊ पर वाला है वो प्री इंक्रीमेंट नीचे वाला व़ो पोस्ट इंक्रीमेंट और अनी इसमें क्या उखा सबसे पहले बेरेंडम की वेली वैगे तो 5 स यह सबसे पहले सब्स कर हैं सिक्स कर चतेश प्लस कि और उसके बाद waste क्या इसने सबसे 5 हैं की में चीद खालिविए जुए कि और फृट की इसमें क्या सब्से पहले फैरल कि यहृट फ्रेवर लिवेर्ट कि और इसके व्हें प्रिंट कि लिए. यह आप अगर में र तो यह है increment operator आप यहां Decreement भी यूज़ कर सकते है डिकरिमेंट के लिए माइनस माइनस है इसके बाद प्लस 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 एक और भी आता है वह मैं आपको बताता हूं दो मिरिट मैं इसके बाद reference to number यानि किसी और और नंबर का reference लेना है यह से मैं reference to में बनाया और उसमें M% dollar random डाल दिया इसके बाद मैं क्या कर रहा हूं Simple random equal to 100 यानि random random number के value मैंने change की इसके बाद ECO, ECO के अंदर मैं reference to number वह जो variable वह equal to print कर वा रहा हूं यानि random के value मैंने reference to number के अंदर use कर वाई लिकिन reference to यूँ नंबर के वेलईू उसके न में प्रिंट करवाई जम है अब देख लिए मैंने इसके अदर कोई वैलेःओ कि लेकिन तो अभी 100 आ रहा है मैंने reference to number के अंदर कोई value declare नहीं किये क्यों कि मैंने इसे reference किया reference किसके साथ तो random के साथ reference किया और कैसे किया तो m% की sign लगा कर random तो यह हुआ reference to number PHP के अंदर इसके बाद है यह सब conditional operators यानि if else के अंदर use कर सकते equal to equal to not equal to greater than less than greater than equal to less than equal to तो यह सारे if else में use होते है यानि if यहां तो else yes यहां तो no तो हम सुरू करते है and then एक और है equal to equal to equal to equal to by equal to by number equal to by type and equal to by there and then not equal to equal to value तो let's see if condition if 5 if by equal to equal to 10 means 5 equal to equal to 10 हो तो if के अंदर जाना चीए यहां में print कर रहा हूं 5 equal to 10 कि अगर 5 equal to equal to 10 है तो 5 equal to equal to 10 यानि actually print होना चीए अगर नहीं है तो क्या होना चीए प्रेंट तो 5 not equal to 10 यह प्रिंट होना चीए तो चलि एक बार देखते हैं आप सबको पता है 5 equal to 10 नहीं होता है तो देखे क्या प्रेंट कर रहा है 5 not equal to 10 ऐसे यूज़ करते हैं conditional operators तो यह थे conditional operators में थोड़ा इफ के अंदर एक और चीज़ है एलसिप भी यूज़ कर सकते हम यह इफ एलसिप इसे बहुत सब लाइक ज्यादा एक से ज्यादा conditions डाल सकते हम लोग ठीक है मैं आपको बता देता हूं मैं आगे डॉलर ले रहा हूं एपल इक वर्टू अपल एक वर्टू यह यह फैइल क्यूंद तीन च्रेंग कर रहे हूं मैं शुरम केसे वे अबटा दे माता दीसे पहले से जूम नहीं किया था मैंने इसके बाद में डबल ब्रेकेट यूज कर रहा हूं इसके अंदर यानि दो एपल यानि इफ आयम चेकिंग के एपल ग्रेटर देन 20 यानि 20 से ज्यादा एपल हो 20 से ज्यादा एपल हो एंद एंडग मैंगो एक और बेत गैंकिंग मैंगो ग्रेटर रहन गाएं फि Questions तो क्या उना चींगेगे इ технолог है 25 इंदम अगर तुमने 20 से ज्यादा एपल खरीदे और 25 से ज्यादा मेंगो खरीदे तो मैं 25 परसेंट मिलने वाला एल्स इफ ऐसे यूज़ करते हैं अगर एल्सिप यानि यही में लाइन कॉपी कर लोंगा एक्चुली यही लाइन हम यहां लिखने वाले सब्सक्राब केंदे ये अगर 15 करते हैं चैजनी अगर 50 जब से हो आपनी शर्डा से ज्यादा करके होनी ट्राइन से ज्यादा रिए और यह यांट करतेवों ब जर्णत टो मिलना चींडिव उर्यूंट को अभी सं फिरूंट परसेंट का है यहां तो दस से ज्यादा पल लिये हो यह तो बीस ज्यादा मेंगो लिए यानि कोई भी एक चीज भी लियों तो भी 15% लिए और कुछ नहीं लिए तो भी 15 पर संट मिलेगा लेकिन 25 पर संट मिलेगा जब तुमने 20 अपल लिया और 20 से जादा और 25 से जादा मेंगो लिया और दोनों कंडिशन के हिसाब से लिया तो अधिम्हें मिलेगा तो चलिए एलसे एक और करते यानि यह कि नौट इकवल टो यूज़ करके बताते हैं आपको कि नॉट कि नॉट यूज होता है यानि कि कंडिशन के बाहर यूज करते हम मैं यहां कि यूज करना हूँ डॉलर एपल यह अगर आपल पाथ से कम लिये सोड़ी एपल Less Than Five , अगर उसने पाथ से कम एपन लिये , और Mango , उसने पाथ से कम यह नहीं लिये यह फाथ से कम नहीं लिये , खिलो Not . यह अगर पाथ से कम एपन आपन लिये , तो उसे पाँच पर्संग डिसकांट दे दो अगर तो ज़्यादा ही होगा है कि यह तो फिर नो स्कॉथ अगर पाँश से कम लिये तो कुछ DANT इंहीं भी रितन नेुञा 6 00 शावंख पांध से ज्यादा लीए था 5 संक मिलेगा कि perché छोगया ना चला था कमेंच कर सकते हो कौ resonates आपको पताना चले तो यहां आगे क्योंकि आप देख सकते हो मैं सिंपल सब चीजे जहां से समझाई हुए अगर आप कंफ्यूज हो गए हो तो मुझे एक बार मैसेश कर देना यह कमेंट कर देना तो नो डिसकाउंट आप देख सकते हो यहां मैं रंगर कर बता दो हमगा आपको इस कंडिशन के अंदर हमने पाथ से तो सब कुछ ज्यादा ही लिया हुए हमें 5% डिसकाउंट हो जरूर मिलेगा क्योंकि हमने मैंगो और दोनों पाथ से ज्यादा लिये हुए हमने 25% के टेकर दो हाए कि इसे मैं रि dicen कर देता हूं इसके बाद है कंडिशन वेल कंडिशन फॉपरेटर जैने अंडे अग्सेन माुट्स कुछिए कं वैलिओ इंट्रू और इस फोल्प लिए शैनि हम कंडिशन चेक कर है कि कि ट्रू यां तो फॉल्स दो ही आंस 15 greater than 10 तो 15 प्रिंट ओ या तो 10 प्रिंट तो ये true और false याने 15 अगर सही है तो 15 प्रिंट होगा अगर false है तो 10 प्रिंट होगा 15 greater than 15 है sorry greater than 10 है यह सब्सक्राइब तो क्या प्रिंट वह 15 ये conditional operator याने अगर पास कर रहा हूं यानि यूजर यूजर नेम जो भी पास करेगा वह उसर अंदर स्विच में पास कर रहा हूं अगर यूजर साहिल है तो कॉलन के सब्सक्राइब कर देना है यानि यह तीन स्विच केस के अंदर वेल्यूज है हमने केस यानि सबसे पर्फ़े चेक की के वेल्यूज क्या है वह चेक कर रहे हैं यूजर नेम कौन सा है मैं सायन कर देता हूं तो हेलो सायन इसके बाद मैं एक और तीसरा केस ले लेता हूं केस सुरी मैं डिफॉल्ट कर देता हूं बस दो तो बहुत हो गए एक्शुली आपको सिखाने के लिए डिफॉल्ट यानि कि अगर दोनों में से एक भी नहीं है साहिल भी नहीं और सायन भी नहीं है तो हम क्या प्रिंट करने वाले हैं थेलो है यहलो भीवर एंड ब्रेक इनि ब्रेक इसलिए यूज करें के एक केस रण करके वह बंद हो जाना चाई हर एक हर तीन और त्रिंट नहीं करहाँता तो अब देख लिए एक बर खिर से रण कर मख़ला कर दो है सही हम सहील है तो घलो सहील बोलना चाहिए वह सबस्मीट अब देखसके हैं लिखा हुआ है हम एलौ साहील मिली के स मैं प्रvordan यह से यूस करते हैं हम पीएच्पिक ज़ल्प मैं तो यह था switch case अब बार यह for loop की यानि loops की तो सबसे पहले एक मैं अबर ले रहे था हूं number equal to 0 यानि एक num लिया उसको मैंने 0 कर दिया default value उसकी मैंने pass की 0 इसके बाद मैं यूज कर रहा हूं while loop यानि while यह loop है while num less than 20 यानि 20 से अगर less than no ना हो 20 less than ना हो तब तक चलना चाहिए यह loop echo plus plus num यानि यह one two twenty number print करेगा और मैं इसे कॉमा इसमें concrete ignition कर रहा हूं यानि हमें number में print करेगा one two three four five six seven eight twenty तक use करने देगा जैसे 20 20 हो जाएगा तो वह उसका आगे नहीं जाना तो आप देख सकते हो देख और प्रिंट हो रहा है one two three four five six seven eight ten ten eleven twelve twenty तक जा रहा है कि हमने less than 20 यानि last में क्या होगा एक time to 20 आई जाने वाल है तो जिसे 20 यानि 20 less than 20 यानि condition फॉल्स होई तो वह बाहर चले जाएगा अब देख सकते हो आप यह 20 वैली जा चुके लेकिन 20 के बाद में भी कॉमा आ रहे है अब देख सकते हो 20 के बाद भी कॉमा आ रहे है तो अब हम नया रूप यूज़ कर रहे है फॉर लूप कैसे यूज़ करता है तो फॉर लूप के अंदर तीन कंडिशन्स आती है सबसे पहले एक डिफॉल्ट यानि नम इकवल टू वन मैं यहां से नम से स्टार्ट करने वाला हूं उसके बाद नम लेस देन एकवल टू 20 यानि 20 तक चलेगा इसके बाद नम प्लस प्लस यानि इंक्रिमेंट कर दो यहां हम सब कुछ य ही चिस पर या हम गार म्हां पर बने यह जो है ना 20 के बाद कॉमा नहीं आना चाहिए तो उसको कैसे सॉल्ट करेंगे तो आप देख से को फॉर लूप के अंदर मैंने नम प्रिंट किया लेगिन यहां कॉंकेटिनेशन मत करना कॉमा का हम क्या करेंगे एक और इफ कंडिशन लेगे कि इफ नंबर नंबर नॉट इक्वल टू 20 यानि 20 नथे कोई क्या होनाु चीक गई को मअ प्रिंट ओनांट अगर 20 होगा तो वह अंदर जाए गईनेर याने कौमा प्रिंटी नहीं होगा को है एल्स को को समय या याओ यार्यश घ्रीक करें घ्रीक याओ जला एंग या 20-22 नहीं है तो ब्रेक को है तो चलिए अब देखले से युद्या ऑचा के अगया नम लिया नम वैलेंटी तक की और चेख किया ये प्रिंट होता जाएगा जब तक 20 नहीं होगा तब तक वह अंदर जाता जाएगा कॉमा तक 20 आजाएगा वैसे वह ब्रेक हो जाएगा उचली रंगर करके देखते हैं देखिए आप 20 के बाद कोई भी कॉमा नहीं आ रहा है स्टार्ट हो रहा है यहां से 123 मैं इसे ब्रेक मेरा या यह किया इसलिए यह नहीं पर वैकर आप इतना देखिए है बहुता 20 के बाद कोई कॉमा नहीं आ रहा है तो मैं आगे वाइल लुप को निकाल देता हूं अब सेव करता हूं और अब रंड करता हूं आप देख लिजिए 1-20 और 20 के बाद कोई कॉमा नहीं तो यह था सिंपल फोर लुप हमने फोर लुप बता दिया मैंने और पाकी सब चीज़े भी बता दी अब शुरू करते हम स्ट्रिंग कि अब मैं सिखाने वाला हूं आपको यानि एक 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 यसे बनाते हैं हम पीएचपी के अंदर तो हमने एक वेरियेवल लिया उसके अंदर आधे डालेंगे इंडेक्स नंबर जीरो है एपल का वन है और ओरेंज का टू है तो डॉलर फ्रूट और फ्रूट के अंदर मैं पास कर रहा हूं जीरो यानि कि मुझे मैंगो प्रिंट करवाना है तो मैं या लिखूंगा जीरो चॉकिंत ओछानी को लोगर है कि मेंगुख जानी करते हैं तो अब फूट का जो भी याय उस मेंसे जेरो इंडेक्स पिए तो मैं इंडिक्स मैंगो परिंट हो प्रिंट है तो इससे ऐसे यह चन्हसे बनता है फिए बीच्प होते हैं इक उते हैं निमेरी यह जो हमने बनाए बनाए खहलें बोलते हैं उसे दुसरा होता है आसोसेटी वह रहें और थाप होता है मल्टी डिनेशनल हैं कि हम दोनों चेक कर लेते हैं अभी थोड़ी देर में कि थो मिनिट ऊथके तो चलिए शुरू करते हैं कि अब मैं आगे पास कर रहा हूं कि अब तो मैं आगे अब पास कर रहा हूं फोर यानि अगर हमें बाद में कोई एरे के अंदर वैल्यू स्टोर करवा नहीं है थ्री मैंने डाल दिया तो फोर्त इंडेक्स पर डाल रहा हूं एक नहीं वैल्यू और मैं इस वैल्यू का नाम रखता क्या रखूँ तो मिनिट झा मैं डाल देता हूं बनना बनना ओके 4 नंबर पर बनना डाला यानि यह नि एरे के अंदर हमारी बनाना भी एड़ जाएगा यह जीरो वन टूर थार्ड इंडेक्स या थार्ड इंडेक्स पर बनना स्टोर निखर धर वार पर पर स्टोर करेगा इसके बाद for each loop है हमारे पास एक और लूप है for each वह एरे के लिए यूज होती है तो सबसे पहले for each में कितनी आती है तो सबसे पहले array का नाम as as temp यानि हम dollar temp यानि temporary variable है यानि array की सारी values यह temporary में store करेगा और अंदर हम प्रिंट कर देंगे टैम को यानि इको टैम for each loop एरे के लिए यूज होता है तो हम उसे ऐसे यूज करते है टैम इसके बाद में कॉमा दे रहा हूं यानि सारी वैल्यूज एक साथ प्रिंट होने वाली है तो कॉमा और ब्रैकेट आप देखे तो पूरीच से तो यह था एरे सिंपल न्यूमरी करें और मैं एक और चीज कर रहा हूंगा याँ जूम नहीं कर पा रहा हूं एक्चुली आ चाहित प्रॉब्लम है रेकॉडर में जूम नहीं हो रहा है तो मैं अचली एक और मैं आब एससेटी वैरे बना रहा हूं यानि कस्ट इन दुट है जूम दून इसको बोलते अशोसीएटी वैरे यानि जो यह यूज़र ना वह वैल्यू और जो नेविश्की की है जैसे में जीरौ उसकी थी एपल में तूथी शरी ओन था औररेंज में डू थी ऐसे हम यहां पास कआप कर रहे हैं यानि नेम अब इसकी की है की और वैली दोनों एक साथ पास करेंगे तो कैसे पास करेंगे तो एरे उसके सबसे पहले की उसके पाद इक्वल टू एंगुलर बैक सड़ी ग्रेटर देन और यूजर यानि जो वैलिए वो सेम एड्रेस और सिटी यह हम डायरेक उस फॉर्म से अंदर इंपोर्ट करवा रह रहे लेकिन प्रिंटर में आपको बाते हूँ सबसे पहले फोरीच में देख ले से हम कस्टमर आज टेंपररी बिवरी इस भी डाल देता हो में या विक में की डाल देता हम की और वेल्यू तो एको कसे पहले की उसके बाद में कोंटीनेशन कर रहा हो और उसके अंदर वैल्यू एन्हे सबसे पहले की आईगी उसके बाद वैल्यू आईगी तो एंड उसके बाद भी आ रही आने की ब्रेक द लाइन यानि लाइन ब्रेक करके नीचे सब कुछ आएगा तो ऐसे लिखते फोरीच लूप कि असे अरे के अंदर सबसे पहले की एंड उसके बाद वैल्यू तो चलिए रन करते हैं आप देख सेकते हो नेम साहिल सरके जम्दबाद अल्री आ रहा है आप स्टुके तो यह था असुसीयतिव एरे यह लिए अने सब्सक्राइब है बनाया हमरे पस्टाइब पहले बता यह से यह निमर्य के रहे और लास्टम अल्टिडैमेंशनल एरे तो फुर्ट में एक और दूसरा एक और एरे बना रहा हूं फूर्ट प्लस कर दिए यह कर दिए यह मैंने क्या थो एक को एक एरे में डाल दिया नवेती तौसके नो डालरिह कि इसके पाद मैं मल्य को बता बना कि बताता में अर्मिक्टि है कैसे बनाते हैं जो वारा लास्ट एरे सिंपल एरे और उसकी ब्रैकेट इसकी ब्रैकेट के अंदर सबसे मैं पहले पास करता हूं साहिल यानि यह है नियुमरी कह रहे है वन टैप आप आप कह सकते हो इसके बाद सर्खेज एंड एमदबाद यह नियुमरी के लिए कि अंड उसके दॉसरा एरे बना रहा हूं ये एक क्यारिकों कुछ भी लिख देते जैसे रेंडम एंड बस बागी अड्रेस सबसे में तो इसे तीन एरे मैंने बनाए और ब्रेकेट यानि कि फर्स्ट एरे सेकंड एरे थर्ड एरे और समिकॉलन इसके बाद इसको प्रिंट करते प्रिंट करने के लिए हम फोर इच लूप फोर हम अंबर पास वेल्यूश तु ता ओन एंडिन ग्रेटर देंट इन्रों प्लस एसके बाद है कि इसके बात ब्रेकेट इसके बात फोर अब कॉलम्स के लिए मैं कॉल्स यूजिज कर रहा हूं यानि कॉल्स पाल इकॉल्स जें द इन्रियननी कोल्स हमार पास 3 एकॉलंस भी 3 यह greater than three three and calls plus plus calls plus plus इसके बाद अंदर हमें print करवाना है इको customer यानि array का नाम customer सही है customer इसके बाद दो bracket के इंदर हमारे पास multidimensional राए तो मैं सबसे पहले रो एंड डूसरी बेरिगेट के अंदर कॉलम्स यानि सबसे पहले 00 दोनों में जाएगा यानि इस प्रिंट होगा साहिल उसके बाद होगा 0102010121112 ऐसे प्रिंट होगा और उसके बाद कॉमा और मैं दोनों को बंद कर देता हूं जैनि को हो बियार यहार याक एक रोजब्र होने के बाद दूसरी रोज ग황दु दो से हमारा त्यार इसके बाद ऐसके एसंती एन्हें किला है कि अधर हैं काप प्रोब्लम हок तो यहां पर चलीज टीन से बिस्ता है में कि एक गलती हो गई कि यां एक ब्रेकट और बना देते हैं और यहां एक ब्रेकेट और स्टार्ट कर लेते हैं एक पूरा एरे उसके अंदर तीन हम ऐसे अब देखिए तो आप साहिल के जानदाबाद साइंस के जानदाबाद तीनों प्रिंट हो रहा है तो ऐसे पूरा मुल्टी टैमिशनल एरे बनता है यानि एक पूरा एरे बहुत मेस Jana तक आट मैसे करते तो इसके आफ एक टवस स्टिंग यहिस हे सांट तो स्टेट похटता सिंपल न्यूमरी का शॉट करते है अब हमारे पास यह आजका है यह शौटर अरी इंयो इसको प्रेंग शॉट्स त्ररेंग उसके अवा इसके harvest तरिंग को सब श यह जब आगे नठाब केरा तो ऐसे हम कर सकते एरर के अंदर इसके बाद 35 मिनिट्स कोई Sumeria और इसके बद स्ट्रिंग हेलो इस से अब ञेए हैप सब स्ब्सक्रीये कमाइब एलो हाउ तो है वेलकंब चु सान्सक्य टुतूरियोल्स लास्ट इस टरेंगी था सायन स्केत ट्ट।ोरीयल इसके और है कि ऌाद इस टृइंगो मैं शुर्इम्पल प्रेंट करना है वह सीपले चेक्टोड स्बसे परहना है ते कि और हुआ हुइआ को कोई 21st सबसे पहले हम लैंठ चाहे निया स्ट्रिंग के तो शुरिंग यानि हमने उस ट्रिंग को पास कर दिया अंदर डॉट डॉट बी आर एंच यानि हमने सबसे पहले लेंथ पार कितनी लंबी लेंथ है यानि कहां कितनी है मैं इसे थोड़ी ज्यादा स्पेस छोड़ देता हूं तैकि जो अगला है वह मैं आपको सही से बता सकूंग यानि सब यानि लेंथ बता रहा है लेकिन लेंथ ल ट्री लेंए लेंथ से कितनी है यानि लेंग्क एंदूबी आर्ल ट्रिम जोड़ेंट से निकल देना है और सिंपल एक स्पेस रख दैना है कि मैं अंदर पास कर रहा हूं यहाँ यार up कि नहींव मैं और फ्रब्लम कि zł यहां पड एंड ब्रेकेट एंड प्रॉब्लम है यहां तो यह हमने ट्रिम की लेट से यानि मैं सिंपल ऐसे राइट से करना है हमें और सिंपल करना है तो राइट से ट्रिम करेंगे हम एंड यह टी निकाल दोंगा मैं और यहां से भी ज्यादा है तो मैं उसे भी निकाल देता हूं और आर रखरें हो चुकाए तो सिंपल करणा तो रैट से ट्रिम लेप से ट्रिम यानि इनी इतनी स्पेस से और निकाल लेगाए और पिछे से दोनु जगा से निकाल लेगा हमें या स्पेस तो देखनo myself लेगे देखिए आप सबसे पहले लेंथ देखी तो हमने क्या था 66 उसके बाद हमने ल्ट्रिम की ल्ट्रिम में कितनी आ गई 52 यानि समझ लेजिए आगे की जो है वो उसके आगे 54 यानि पीछे की और उसके बाद सिंपल सबसे ज्यादा ट्रिम यह दोनों 40 यह एक्जेट लेंद है हमारी स्ट्रिंग हेलोटू टूट्रियल सकी 40 है लेकिन स्पेस के वज़े से वह ज्यादा बढ़ रहा है इसके बाद है यह इक li conक garment inheath ie Epos。 osób की तरहा ही काम करता है अग года भिवारी को लॉप कर दू ही काम करते हैं और दोरों के विच में आपको ढ经ल आपको डिlli इसट्रेंस ब्रॉम इसलिए मैं आपकों आपको दोनों यूज करका बता रहा हूं को सबसे पहले अउस करका बता रहा हो सबसे पह एंड दोने में ज्यादे तर कोई difference नहीं है तो तो द्रेकेट्स एंड कॉमा स्ट्रिंग हमें इसमें ऐसे पास करना यानि अंदर जो स्ट्रिंग वो इंदर गिनी नहीं जाएगी या परसंट एस परसंटेज एस याने की स्ट्रिंग आप देख सेटेगे दोनों सेमी प्रिंट कर रहा है लेगिन वहां हम अलग तरीके से प्रिंट कर सकते हैं और यहां आगे वां डारिक स्ट्रिंग डाल सकते हैं और यहां के परसंटेज एस पर स्ट्रिंग और स्ट्रिंग और बाहर हम स्ट्रिंग पास करेंगी जो भी कॉमा के बाद तो वह अंदर एस की जगाँ पर आ जाएगी अब देख सकते हो हेलो हाई व चलेगा कि प्रिंटेप का सही खाम क्या है मैं यह आज डेसिमल नमबर डाल तीता हूं ज़ी मनबर के बाद में इक्वल टू डेसिमल नमबर परसंटेज तू पॉइंट जोखेँ लिए तुल नोश्ग बड़ एकिन बता रहे है इसके बद ऑल माले चीज़े यहांगे डाल से यहांगे डाले जैपने दुल ऐसे बड़ है दी एफ ओ एस एक स्टिंट टू स्टिंग इंडिजर टू एक्साइशिमल इंडिजर टू करेक्टर बाइनरी फ्लोट हम यह सब यूज कर सकते हैं अब को आपको और भी काफी सब गूगल पर इसके अन्वर्जिशन कोर्स मिल सब मिल जाएंगे आपको यह सारे कंवर्जिशन कोड बाइनरी कम रच करना ओए मैंने फ्रैक्शनल में अधिक यह यांग फ्लोट डबल थो फ्लोट में उसके वो डबल था इसको फ्लョट मैं कर्वाट किया है तो यह सारे कंवर्जिशन कोड इसे हम यूज कर सकते हैं प्रिंट अब के अंदर फ्रेंट का जो श्ताइल यह वो सब चीज़े वो चेंज कर सकते हैं लेकिन इको में वो चीज नहीं कर सकते हैं इस तो यह है डिफरेंस प्रिंट टैप और इको का तो मैं अब इसे डिलेट कर देता हूं रिमूव कर देता हूं और अब मैं इको स्ट्रिंग था टू अप देख अफर यानि की टूअपर से क्या होगा की पूरी स्ट्रिंग की वह अपर केस में गपढ़ गूं दिखा हुआ है वह पूरा अपर के स्वाइब में अ इसके बाद कि आप अपर दी हुई है वह अपर में आजाएगा इसके बाद सारे functions में एक साद आपको बता देता हूं एक अपर है जैने उसके बाद लुवर रैंट पूरा लुवर जैनि सित बाद पर लुवर किसमें दा उसके बाद है इस च्र अ कि उसके बाद है कि हर एक वर्ट्स का जो पहला capital वह यानि हेलो का है हाइच हाइच डब्लू का वैलकम यह सब capital करें यूशी वर्ड्स और यूशी फर्स सिफ हेलो का एज क्यापिटल करेंगा चोले देख लेते हैं कि अ यह हुआ नहीं आए है क्या प्रब्ल्म है अच्छा सेव नहीं किया है में ठीक है सेव कर लिए आप देख सेकते हैं तू अपर यानि सब कुछ क्यापिटल तू लोवर यानि सबकुछ लोब और इसमें यूशी वर्ड्स में आप देख सकते हैं ह्-डब्ली सबकुछ H capital में आ रहा है लेकिन.. 살아야 non Uc the first की सी किसल आकम नहीं까요 मैंने ऐसमने अच्छा मेने श्पेस काफ बस देखे रहा है , हो से हुगा सब बागी सब बाकि सब स्मॉल रहेगा , योसी फस से होगा और शी वर्ट से सारे स्रावेला आट Amendment यह से स्ट्रेंग्य손स परना स्टिंग कोछ और फंक्शन्स भी है जैसे कि मैं पाटिशन बता रहायं। निकाल रहाओ को सिक्सिक्स तक पर्टिशन कर दिया को सिक्स टार्मलप्रिशकर कर दिया तो हमने एक बडि स्ट्रिंग को छोटे मैं काड़ी है अब देखिये हाँ के रेंडम लिखा हुआ आ को तो इसे हमने रेंडम यानि कि काम्नेश छोटी कर दिए ऐसे हम रेंडम स्टरिंग में जितना जाए बीच में से यह बहुत बड़ी स्ट्रिंग का हम अलग अलग पाटिशन पाट सकते हैं यह स्ट्रिंग का फंक्शन इसके बाद पाटिशन के बाद मैं आपको बता दिताऊं इंक किया और स्ट्रिंग का और फंक्शन?" मुर्वालं कि नाया बंक मैंने एक वर्याबिल लिया मन ए支持 LGBT । इसके बाद एक और मैंने यह मैनने कंपरिसं दूत सmak 말ط कि यह मैंने दो वर्याबिल का इंधर मैंग सित्रिंग य। इसके बाद मैंने comparison ही टाया RED से कंपर्या होगा लिए दोनों स्ट्रिंग एक काथ पहल해요 कियों जो मैन हो याज गाव या उत्य in कित्त्यृ यह मैन मेंषिवन दाल स्प्रिंग अब देख्चे रन करने में छब ड़ी माइनस पुरा कि लिलाफ़े और को खी लंबी स्ट्रिंग है और देट्सटेट Jessow meanhouse sód उसके बाद दा string str str string and sign यानि मैंने sign नम की जो string है वो निकाल ली यानि string sign यानि here I am checking के sign नम की जो string है वो hack के नहीं है actually string sign में print कर वा रहा हूं तो capitalize कर देता है यहां के and string अब देख लीज़े हैं यहां के the string आगे को कुछ भी नहीं आएगा क्योंकि मैंने small में sign लिखा हुआ है तो मैं इसे अगर small यानि string के अंदर जो भी हमारा hi oh hello hi welcome to sign tech tutorials जो sign है वो मैं print कर रहा हूं to sign tech tutorials आ रहा है यानि उसके आगे की जितनी चीज़े वह सब मैं ले रहा हूं उसके पहले की कोई भी चीज़े नहीं ले रहा हूं अब मैं location बता देता हूं location of string तो location of string कैसे check करते है तो str pose यानि str position position से इसकी location check करते sign की location क्या है तो location of string is 21 यानि आप यहां से गिनो है कि यानि ट्वेंटीवन पर सायन आएगा यानि 21 तक यह चलेगी इसके बाद एक बार देखते new string यानि new string कैसे बनाते तो new string str replace हम तो हाई हाई को हमें replace करना है से यानि hello hi हाई को replace करना है से तो हाई फिर हे end बाद में जो string के अंदर से replace करना है वो तो string का नाम यानि string तो आप देख लिए replace हुआ क्यानी और new string को में print कर रहा हूँ new string echo के अंदर अब आप देखना हाई के जगा hello hey hello hey अब देख सकते हो hello hey welcome to science तो हाई की जगा हे हमने replace कर दिया word तो यह था इसके बाद हम functions देख लिए last time functions function मैंने add करा यानि add नम का function बनाया addition और उसके bracket में मैंने number 1 और num2 दो parameters लिए num1 num2 यानि इस function के अंदर num1 और num2 मैंने दो parameters लिए और यहां मैंने return किया यानि उसके बाद return करवा रहा हूँ वैल्यू को उसके प्लस करवा देता हूँ दोनों addition function का नाम से प्लस करवा देता हूँ return num1 plus num2 यानि जो भी प्लस होके वो return हो जाना चाहिए यह function है अप्स इपल condition सबकुछ सिख लिया और यह last function PHP अंदर मैं जितना चाहिए उतना मैंने cover करने के ट्राइ किया मैंने सब कुछ cover कर लिया और मैं आगे eco 3 plus 4 मैं प्लस करवाना चाहँगा 3 plus 4 equal to और यहां मैं function का नाम लिखूँगा यानि addition call करवा रहा हूं यानि addition उसके नाम से और उसके इंदर में दो पेरामिटर डाल रहा हूं 3 और 4 यानि num1 num2 जैसे यह पास करेंगे run होगा function dot call होगा और call होते ही वह return करेगा num1 num2 यानि plus होगा और वह return कर देगा इस जगा पर तो अचलिए थैंक यू वरी मुच पर वाचिंगे